हेलो मेरे प्यारे बच्चों, cbse board compartment exam passing marks tenth और ट्वेल्थ क्या है इस बार? आप लोग काफ़ी सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर compartment exam में पास करने के लिए कितना मार्क्स लाना होगा। बहुत सारे यूट्यूब पर जो है वीडियो मिल रही है कि 26 मार्क्स लाना होगा, कोई बता रहा है कि 33 मार्क्स लाना होगा। आखिर ये रियलिटी क्या है, रियल क्या है, सच क्या है और झूठ क्या है? तो मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में यही डाउट को पूरा क्लियर करेंगे, क्योंकि कितने जितने भी बच्चों का कंपार्टमेंट लग गया है, काफ़ी सारे बच्चे डाउट में बने हुए हैं कि सर आखिर पास होने के लिए कितना मार्क्स हमें लाना होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में पूरा डाउट को क्लियर कर देंगे और पूरा compartment exam का जो है ना आपको डर खत्म हो जाएगा और आसानी से आप एग्ज़ाम पास कर जाओगे। और मेरे प्यारे बच्चों, एक आपसे बहुत वेरी इंपॉर्टेंट बात कहनी है कि कंपार्ट जिन बच्चों का class 10th में कंपार्टमेंट लग गया है मैथ में, उन लोगों के लिए मैं लाइव सेशन यूट्यूब पे चला रहा हूँ। आप लोग लाइव सेशन 7 बजे से ज्वाइन करें, ठीक है। और आप लोग के लिए पीडीएफ तैयार हो रहा है मैथमेटिक्स का, क्वेश्चंस विथ आंसर्स, बेसिक और स्टैंडर्ड दोनों के लिए हो रही है। तो आप लोग जो है ना कॉन्टैक्ट कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले चलिए अब जान लेते हैं कि compartment exam का passing marks कितना होता है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपका जो एग्ज़ाम होगा मेरे प्यारे बच्चों, आपको 80 मार्क्स का पूरा एग्ज़ाम होगा, ठीक है। पिछले बार जो है टर्म 2 का एग्ज़ाम जो है, टर्म 2 का, वो आपको 40 मार्क्स का हुआ था। तो पिछले बार से मतलब नहीं है। देखिए यहाँ पर यह आपको पास करने के लिए 33% पास करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, ये class 10th वालों के लिए हम पहले बता रहे हैं, उसके बाद क्लास 12th वालों के लिए फिर बताएंगे, ठीक है। दोनों आदमी कंटिन्यू बने रहिएगा। तो देखिए है क्या class 10th में, class 10th में आपको पास करने के लिए थ्योरी यानी कि थ्योरी और जो है इंटरनल जो आपका प्रैक्टिकल मिलेगा, दोनों को मिला करके 33 मार्क्स लाना होता है, ठीक है। इसमें जो है सेपरेटली की बात करें, सेपरेटली ये कहीं से भी सेपरेटली पास करना नहीं है, ये गलत है। समझ में आ रही है? मान लीजिए आपको स्कूल से 20 मार्क्स मिला है और ये, ये जो मिला है आपको एनुअल में जो फाइनल बोर्ड में एग्ज़ाम दिए हो, मान लो 5 मार्क्स मिला है, तो टोटल आपको कितना हुआ, 25 हुआ। तो आपको कंपार्टमेंट आ गया होगा क्योंकि आप पास नहीं हुए हैं। इसी तरीके से आपको स्कूल से 18 मिला होगा और थ्योरी में आप 6 मार्क्स लाए हो तो आपको जो है 24 हो गया, तो आपको कंपार्टमेंट लग गया होगा, ठीक है। इसी तरीके से स्कूल से मान लो 15 मिला होगा और आप जो है थ्योरी में आप 10 लाए हो तो टोटल हुआ आपको 25 हुआ, तो आपको कंपार्टमेंट लग गया होगा। यही अगर आपसे जो है ना आपका 33 मार्क्स अगर आ जाता, 33 मार्क्स पूरा फुल्ली, तो आपका कंपार्टमेंट नहीं लगता बल्कि आप पास हो जाते, आप जो है पास हो जाते, ठीक है। जैसे मान लो स्कूल से अगर 20 मार्क्स मिला होता, ठीक है, मिला होगा, और आप लाए होंगे एग्ज़ाम में अगर 13 मार्क्स अगर लाए होते तो आप बिल्कुल जो है पास हो जाते, क्योंकि 33 मार्क्स हो रहा है, ये पास हो जाते, ठीक है। तो ये है, तो आपका जो है ना 33 मार्क्स नहीं आया है, दोनों को मिला करके जो है, दोनों को मिला करके प्लस करके आपको 33 नहीं आया है, नहीं आया है, इसलिए आपको जो है कंपार्टमेंट लग गया है। अगर आ जाता, अगर आ जाता 33 अगर आ जाता तो फिर आप पास हो जाते बल्ले बल्ले, ठीक है। compartment exam में क्या है, आपको वही करना है, वही लाना है। जैसे स्कूल से जो मिला है, जो स्कूल से जो आपको जो मार्क्स मिला है, जैसे मान लो 20 मार्क्स मिला होगा, वो आपको रहेगा, वो आपको रहेगा और आपको कंपार्टमेंट में स्कोर करना है। मान लो अगर 20 स्कूल से मिला है तो आपको 13 मार्क्स लाना है, तो 13 मार्क्स इजीली आप ला सकते हो आराम से, दोनों को मिला करके 33 हो जाता है, ठीक है। फिर मान लो अगर स्कूल से अगर आपको मिला होगा सपोज that 18, तो आपको सिर्फ प-, 15 मार्क्स 15 मार्क्स लाना है पास करने के लिए, तो आप 33 दोनों को मिला करके हो जाएगा। अब जो लोग कहते हैं कि ये प्रैक्टिकल का स्कूल का मार्क्स जो है ऐड नहीं होगा, ऐड नहीं होगा, तो मेरे प्यारे बच्चों ये बिल्कुल भी गलत बोल रहा है, ये बिल्कुल भी गलत बोल रहा है, ठीक है। सब ऐड होगा, सब ऐड होगा, आपको स्कूल का मार्क्स ऐड होगा और जो आप न्यू मार्क्स स्कोर करोगे कंपार्टमेंट में वो ऐड होगा, दोनों को मिला करके 33 लाना है। समझ में आ रहा है? चलिए अब जैसे मान लीजिए, एक मिनट प्यारे बच्चों, आप लोग कंटिन्यू बने रहना, ठीक है, मैं समझा रहा हूँ आपको। देखो फिर समझो, अगर स्कूल से अगर मान लो सपोज that 15 he marks मिला होगा ये स्कूल से, तो आपको एग्जाम में आपको 18 मार्क्स स्कोर करना होगा, ठीक है। आराम से आप 33 मार्क्स ले आते हो, 33 मार्क्स से ऊपर एबव, तो आप बिल्कुल जो है पास हो जाते हो मेरे प्यारे बच्चों। यही है class 10th का पासिंग, ये कंपार्टमेंट का passing criteria, ठीक है। क्लास 12th की बात करें अब, चलो यहाँ पर या इसमें पूरा डाउट हो जाएगा क्लियर। क्लास 12th की अब बात कर लेते हैं। तो क्लास 12th में क्या है कि इसमें जो है ना पास करने के लिए जो है, पास करने के लिए सेपरेटली पास करना है, ठीक है, सेपरेटली पास करना है मेरे प्यारे बच्चों आप लोग के लिए। जैसे आपका 80 मार्क्स का अभी पेपर हुआ था, हुआ था ना फाइनल बोर्ड में, तो आपको जैसे अस्सी, 80 मार्क्स का पेपर हुआ होगा या 70 का भी हुआ होगा जिसमें प्रैक्टिकल होगा, ठीक है, 80 मार्क्स का पेपर हुआ होगा, तो इसमें आपको 26 मार्क्स थ्योरी में लाना होगा, लाए, लाए होंगे तभी पास होंगे। थ्योरी में अगर ये 26 मार्क्स अगर लाए होंगे तभी पास होंगे, क्योंकि 26 नहीं आया होगा, क्योंकि सेपरेटली के लिए जो है ना आपको 26 लाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो 80 का थर्टी, 33% लाना होता है, तो 33 बाई हंड्रेड होता है, 0 से 0 कैंसिल, आप मल्टीप्लाई करोगे तो 24, ये 24 दो 26, ये आपको ये 0 हो जाएगा, यहाँ 10, यहाँ पे पॉइंट बैठ जाएगा, यानी कि 26.4, यानी कि आपको सिर्फ ओनली 26 मार्क्स लाना होगा, यानी कि compartment exam में class 12th में आपको 26 मार्क्स लाना होगा और बोर्ड में भी इतना ही लाना था, 26 मार्क्स ही लाना था, इतना ही लाना था, नहीं आया है, इसलिए आप जो है ना आपका कंपार्टमेंट आ गया है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, अगर आपको अगर 26 मार्क्स अगर आ जाता थ्योरी में, थ्योरी में अगर आ जाता, ठीक है, और आपका कम ये प्रैक्टिकल में अगर आपको 15 भी अगर मिल जाता, 15 भी मिल जाता, फिर भी आप जो है ना पास हो जाते, क्योंकि दोनों को मिला करके इतना होता है 41 होता है, आप बिल्कुल पास हो जाते। नहीं आया है इतना, 26 मार्क्स जो है ना आपको नहीं आया है, आपको नहीं आया है, इसलिए आपका कंपार्टमेंट लग गया है। थ्योरी में आपको 26 मार्क्स लाना कंपलसरी है, तभी जाकर के आप पास माने जाओगे। कंपार्टमेंट में भी यही है, ठीक है। अब जो 70 मार्क्स का पेपर हुआ था, इसमें आपको निकालोगे 33%, तो देखो 33 और अपॉन ये 100, तो एक जीरो से जीरो गया और ये सात त्रि इक्कीस दो तेईस, यानी कि कितना होता है, इतना मार्क्स आपको लाना पड़ेगा, 23 मार्क्स, यानी कि 23 मार्क्स आपको चाहिए सेपरेटली, ठीक है। 23 मार्क्स आएगा आपको कंपार्टमेंट में, तो आप बिल्कुल पास माने जाओगे। स्कूल का मार्क्स आपको ऐड होगा, स्कूल का जो मार्क्स मिला है प्रैक्टिकल में वो आपको ऐड होगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। जो लोग बोल रहे हैं नहीं ऐड होगा वो बिल्कुल गलत बोल रहे हैं, वो लोग बिल्कुल गलत बोल रहे हैं, ठीक है। उन लोगों के बात में आप लोग मत रहना। देखो अब जैसे इस कंपार्टमेंट स्कूल से आपको 25 मार्क्स मिला हो, ये देखो ये 25 मार्क्स मिला हो 30 में, तो आपको जो है ना 26 एबव लाना ही पड़ेगा। जैसे आपको 26 अगर ले आते हो तो आप बिल्कुल पास, कितना हो जाएगा आपको 51 मार्क्स हो जाता है, तो आप बिल्कुल पास हो जाए। अगर मान लो सपोज दैट स्कूल से जो है आपको 20 मार्क्स मिल गया हो, 20 मार्क्स, 20 मार्क्स मिल गया हो, आप चाहोगे कि सर 13 मार्क्स ले आएंगे हम तो पास हो जाएंगे ना, नहीं मेरे प्यारे बच्चों, ये 33 तो हो जाता है, लेकिन ये थ्योरी आपका ये रह जाएगा, यानी कि आप फेल हो जाओगे, यानी कि आपको 26 मार्क्स लाना ही पड़ेगा, 26 मार्क्स लाना पड़ेगा class 12th में, 26 मार्क्स लाना पड़ेगा ये 80 में, और 23 मार्क्स लाना पड़ेगा आपको 70 में। ये 70 में 23 लाना होगा, 80 में 26 मार्क्स लाना होगा, तभी जाकर के आप पास माने जाओगे। कंपार्टमेंट में भी यही प्रोसेस है, ठीक है, दोनों में सेपरेटली ही लाना होगा, तभी आपका वैल्यू जो है ना होगा, नहीं तो फिर आप कंपार्टमेंट लग जाएगा फिर से आपको, ठीक है। यही पासिंग क्राइटेरिया थी मेरे प्यारे बच्चों। पासिंग क्राइटेरिया जो है ना आप लोग जान गए, तो आप लोग जो है ना चैनल को एकदम सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जो है ना लाइक कर लीजिए, क्योंकि इस पर हमेशा cbse बोर्ड से रिलेटेड हर एक प्रकार की वीडियो दी जाती है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। और class 10th के जो बच्चे हैं लाइव क्लास बिल्कुल जुड़ना ना भूले, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सभी को लव यू।